Hello friends, welcome to online study point. तो दोस्तों ये आपको पता है डेली टाइम शाम को सात बजे हमारा GK booster test live test series का रहता है, जिसमें हम 50 क्वेश्चन कवर करते हैं जो कि मिक्स जीके रहता है। और ये जो आपके आगामी एग्जाम्स होने वाले हैं दोस्तों, जैसे कि railway, SSC, CGL, CHSL, railway NTPC, group D, शिक्षक भर्ती या फिर शिक्षक भर्ती हो या लेखपाल भर्ती हो, कोई भी वनडे एग्जाम हो, उस दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण रहता है मित्रों। तो सभी का एक बार हार्दिक स्वागत है हमारे इस लाइव टेस्ट सीरीज में। सभी मित्र इस वीडियो को एक बार शेयर कर दें लाइव टेस्ट सीरीज में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ सके। तो आप सभी इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करें सबसे पहले। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट से। साथ में जो हमारा बेल आइकन है उसको प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिल सके। और कई दोस्त हमारे कमेंट कर रहे थे सर इसका PDF फाइल हमें भेज दीजिए, तो इसका PDF फाइल दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट कर दिया गया है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उसमें क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप टेलीग्राम नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिए और वहाँ पे Online Study Point सर्च करेंगे, ऐसा लोगो मिलेगा, उसको क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों, सबसे ज़रूरी बात, हमारा दूसरा चैनल जो है Online Study two point zero, यहाँ पर जनरल साइंस का जो है दोस्तों डिटेल सीरीज चलाई जा रही है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट से अभी जाकर। और दोस्तों वहाँ पर जनरल साइंस का सीरीज पढ़िएगा। और आपको पता है दोस्तों कि हम science GK science GK booster test भी जो है स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है। उसका भी टाइम ठीक आठ बजे रहता है शाम को, तो आप उसको भी ज़रूर पार्टिसिपेट किया करें। और एक लाइक तो फटाफट से कर दीजिए दोस्तों, काफ़ी अच्छा लगता है, उत्साहवर्धन मिलता है आपकी इस लाइक से। और शेयर कर दीजिए सभी मित्रों के साथ। चलिए फिर एक बार सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है फिर से, और प्लीज़ शेयर कर। देखिए हमारे कल के जो टॉपर थे, कार्तिक आर्यन, कार्तिक सिंह, शिवम गुप्ता, नवीन सिंह और अरुण मुखिया। तो आप सबने बहुत अच्छा प्रयास किया, काफ़ी अच्छा स्कोर है, सभी को बहुत बहुत बधाई। देखिए इसमें जो अरुण मुखिया जी हैं, ये लगातार दो तीन बार इनका नाम आ चुका है। तो ऐसे ही दोस्तों आप जिनका नाम नहीं आ रहा हो हताश ना हो, कई लोगों को मैं कमेंट पढ़ता हूँ सर मेरा नाम नहीं लेते आप। दोस्तों आपका भी नाम आएगा अगर आप अच्छा स्कोर करेंगे तो आप ज़रूर इस टेस्ट सीरीज़ को ज़रूर सॉल्व किया करें, ठीक है। चलिए अगर आपने शेयर कर दिया है इस वीडियो को तो एक बार स्टार्ट करते हैं। चलिए फटाफट से पहला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर है प्यारे मित्रों। पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? दोस्तों आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था। चार ऑप्शन आपके सामने है, प्रत्येक क्वेश्चन में आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा, तो आपको इस पाँच सेकंड के समय अवधि के अंतर्गत ही सॉल्व करना है। ओके मित्रों, चलिए पहला क्वेश्चन का आंसर बताएंगे आप लोग। चलिए बहुत अच्छा प्रयास दोस्तों, ऑप्शन भी इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर है, बंगाल का एकीकरण किस सन में संपन्न हुआ था? बंगाल का एकीकरण किस सन में संपन्न हुआ था, बताइए फटाफट से।
काफ़ी अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप मेरे प्यारे मित्रों, फटाफट से आंसर बताइए। बहुत अच्छा दोस्तों, चलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका दोस्तों? ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा 1912, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, अगर आप लोग जीके की तैयारी के लिए जीके तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जीके की तैयारी कैसे करनी है। एनसीईआरटी पढ़ना है आपको सिक्स से ट्वेल्थ तक की। अगर आप लूसेंट पढ़ते हैं या फिर कोई अरिहंत की बुक पढ़ते हैं तो भी बेस्ट है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमारे एक्सपर्ट्स के द्वारा जीके ब्रह्मास्त्र नोट्स तैयार किया गया है। ये साइंटिफिक वे में तैयार किया गया है। इसमें दोस्तों कम टाइम में पूरा सार दिया गया है, पूरा निचोड़ है इस जीके में, इस PDF में। तो जीके ब्रह्मास्त्र PDF को आप परचेज कर सकते हैं दोस्तों। इसमें सारे सब्जेक्ट इंक्लूड हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी वनडे एग्जाम होते हैं उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये। फिफ्टी परसेंट ऑफर चल रहा है तो फटाफट से आप परचेज कर सकते हैं। मात्र उनचास रुपये में ऐसी PDF आपको कहीं नहीं मिलेगी। इसमें स्पोर्ट्स, करंट अफेयर्स, साइंस और साथ साथ एमसीक्यूज दिए गए हैं। जनरल साइंस के लगभग 500 और मॉडल पेपर भी सब कुछ इसमें इंक्लूड किया गया है। ऑल इन वन PDF है ये। इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, तो आप वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसका उद्घोष किसने कहा, किसका था? तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, उद्घोष किसका था ये? चलिए बहुत अच्छा प्रयास दोस्तों, पाँच सेकंड का टाइम है आपके पास। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, मोहम्मद बिन कासिम सिंध का विजय कब हुई थी? मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुई थी, बताइए। चलिए बहुत अच्छा प्रयास दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? बहुत बढ़िया, ऑप्शन सी 712 ईस्वी में। भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी, बताइए फटाफट से। तो दोस्तों भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की थी? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, ऑप्शन बी, ठीक है। भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना लॉर्ड कॉर्नवालिस। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक किस सन में हुआ था? कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक किस सन में हुआ था, बताएंगे जल्दी से। चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर है, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? महमूद गजनवी जो था मित्रों, उसका दरबारी इतिहासकार कौन था, आपको फटाफट से बताना है। और देखिए दोस्तों, सभी मित्र एक बार इस वीडियो को फटाफट से लाइक कर देंगे, ईमानदारी के साथ शेयर कर दीजिए दोस्तों, आपका सपोर्ट ही हमें मोटिवेट करता है। देखिए आप लोग शेयर नहीं करते हैं, गलत बात है दोस्तों, लाइक शेयर में कंजूसी नहीं करना है। अगर हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो प्लीज़ इतना सपोर्ट जरूर कीजिए। तो फटाफट से इस वीडियो को शेयर कर देंगे जल्दी से जल्दी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट लाइव जुड़ सके और मज़ा आए आपको टेस्ट देने में। चलिए बहुत बढ़िया, राइट आंसर हो जाएगा इसका प्यारे मित्रों ऑप्शन बी उत्पी, ठीक है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, सवाई राजा जय सिंह द्वारा प्रथम वेधशाला जंतर मंतर कहाँ स्थापित किया गया है? सवाई राजा जय सिंह द्वारा प्रथम वेधशाला जंतर मंतर कहाँ स्थापित की गई है?
चलिए बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए जयपुर, ठीक है। आपको ये भी बताना है कितनी जंतर मंतर भारत में कितनी जंतर मंतर वेधशालाएं हैं। एक उज्जैन में भी है, ठीक है, एक दिल्ली में भी है। आपको कमेंट बॉक्स में पूरा बताना है। चलिए बहुत अच्छा प्रयास। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, अष्ट प्रधान मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल किसके काल में थी? अष्ट प्रधान मंत्रिमंडल किसके काल में थी? चलिए बताइए। बहुत अच्छा प्रयास। अष्ट प्रधान मंत्रिमंडल किसके काल में थी दोस्तों? चलिए बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर हो जाएगा शिवाजी, ठीक है, ऑप्शन है शिवाजी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? आपको बताना है फटाफट से चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। देखिए दोस्तों, आपसे आज एक कुछ ज़रूरी बात शेयर करनी है, तो ध्यान से सुनिए। देखिए दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट रहता है कि सर आप कुछ ऐसा जीके बनाइए जिसमें डिटेल्स के साथ हो और कम से कम टाइम में हो। तो देखिए दोस्तों, उसके लिए मैंने एक प्लान किया, काफ़ी सोचा, और उसके लिए मैंने सोचा कि एक अलग से चैनल बनाया जाए, क्योंकि इस चैनल पर दोस्तों काफ़ी सारे वीडियोज़ आ रहे हैं, उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलने में प्रॉब्लम हो रही है। तो उसके लिए दोस्तों एक जीके के लिए पाँच मिनट का जो है, पाँच मिनट में आपको उसका सारा जो है डिटेल्स दिया जाएगा, और जितने भी जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उसका देखिए उस चैनल का नाम मैंने रखा है सोच समझ कर five minute GK, five minute GK इस चैनल का नाम है, ठीक है। इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप अभी तुरंत जाके सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। फाइव मिनट जीके चैनल को तुरंत जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। वहाँ पे मैं दोस्तों बहुत जल्दी ही एक एक से वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। पाँच मिनट के अंदर आपको पूरा का पूरा बिल्कुल समझ लीजिए गागर में सागर वाली वीडियो, पाँच मिनट में बहुत सारा जीके आपको कवर किया जाएगा। सारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जीके के वहाँ पे कवर कराए जाएंगे, ठीक है। तो फटाफट से भी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। देखिए उस चैनल में दोस्तों दस हज़ार सब्सक्राइबर जिस दिन कंप्लीट हो जाएंगे तो उस दिन से मैं इसको वीडियो स्टार्ट कर दूँ। तो फटाफट से आप चाहे तो आज ही कर सकते हैं, ऐसा टारगेट पूरा कर सकते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, चालुक्यों की राजधानी कहाँ से थी? वातापी थी, ठीक है, ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? बताइए फटाफट से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? फटाफट से बताएंगे चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना मैं बताने जा रहा हूँ, कुछ नया अनाउंसमेंट करने जा रहा हूँ, तो बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए, आप में से काफ़ी स्टूडेंट मेल करते थे और कमेंट भी करते थे, सर जो है आप कुछ ऐसा जीके का एक टॉपिक बनाइए जिसमें कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर हो, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण हो। तो इसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों, आप सबकी डिमांड को ध्यान में रखते हुए मैंने एक सोचा है कि जीके का पाँच मिनट के एक ऐसा वीडियो बनाया करूँगा जिसमें कि लगभग सारे टॉपिक कवर हो जाए, मतलब कि सब कुछ उस चीज़ें कवर हो जाए उसमें, लेकिन कम टाइम है, पाँच मिनट में उसमें जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर हो जाए, यानी कि गागर में सागर वाला काम। तो ऐसा दोस्तों मैंने पाँच मिनट की जीके के लिए एक अलग से चैनल बनाया है, इसलिए अलग से बनाया दोस्तों क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर जो है काफ़ी सारे वीडियोज आते हैं तो आपको उसका नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता, इसलिए दोस्तों मैंने एक अलग चैनल आपके लिए बनाया, उसका नाम क्या है, फाइव मिनट जी के, ठीक है, फाइव मिनट जी के उस चैनल का नाम ही है। तो आप उस चैनल को आप भी जाकर फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए उसमें अगर दस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे उसमें मैं वीडियो पहली वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि उसमें पहली वीडियो कल ही अपलोड हो तो आज ही फटाफट से जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। फाइव मिनट जी के उस चैनल का नाम ही है, ठीक है, वो इसी का चैनल है, Online Study Point का ही। तो आप फटाफट से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे आपको स्पेशल वीडियोस मिलने वाले हैं बहुत जल्दी, तो फटाफट से जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है सभी स्टूडेंट। चालुक्यों की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा वातापी। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? बताइए फटाफट से, पाँच सेकंड का टाइम है आपके पास। चलिए बहुत अच्छा प्रयास, ऑप्शन सी पुलकेशिन द्वितीय। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? बताएंगे फटाफट से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है। सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? चलिए राइट आंसर हो जाएगा इसका option B Ashoka. Home rule league आंदोलन सर्वप्रथम किसने प्रारंभ किया? होम रूल लीग आंदोलन सबसे प्रथम किसने प्रारंभ किया था? बताइए फटाफट से। चलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों, बहुत बढ़िया, Annie Besant. Question number fourteen आपकी स्क्रीन पर है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? बताइए फटाफट से। चलिए बहुत अच्छा प्रयास, राइट आंसर हो जाएगा इसका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ पचासी में, मैं बता चुका हूँ मुंबई में, ठीक है। दादा भाई नौरोजी किस नाम से जाने जाते हैं? दादा भाई नौरोजी किस नाम से जाने जाते हैं? दादा भाई नौरोजी किस नाम से जाने जाते हैं? चलिए बहुत बढ़िया प्रयास, राइट आंसर हो जाएगा grand old man of India. Question number सोलह, करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा किसने दिया था? फटाफट से बताएंगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं है। चलिए बहुत अच्छा प्रयास, राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? चलिए बहुत बढ़िया, महात्मा गांधी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? बताइए जल्दी से, फटाफट से बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा उन्नीस सौ सात में। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? फटाफट से बताएंगे दोस्तों, बहुत बढ़िया। एक बार इस वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को शेयर कर देखिए। अभी तक दो हज़ार स्टूडेंट लाइव नहीं हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार जल्दी से शेयर करेंगे सारे स्टूडेंट, फटाफट से शेयर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा इसका option D Lahore. Question number nine nineteen है, जय हिंद का नारा किसने दिया था? जय हिंद किसका नारा था? चलिए बताइए फटाफट से, जय हिंद किसका नारा था? बहुत अच्छा प्रयास दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, sorry option B Subhash Chandra Bose, ठीक है। जय हिंद किसका नारा था? सुभाष चंद्र बोस जी का। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? फटाफट से बताइए।
बहुत बढ़िया दोस्तों, भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। यदि किसी कारणवश राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली रहता है तो राष्ट्रपति कार्यों को कौन संपादित करेगा? जल्दी से बताएंगे। चलिए, बहुत अच्छा प्रयास, एक्सीलेंट, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, भारत का मुख्य न्यायाधीश। चौथी सत्ता किसको कहा जाता है? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए ऑप्शन सी प्रेस को, ठीक है, चौथी सत्ता किसको कहा जाता है? प्रेस को। भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? फटाफट से बताएंगे। और देखिए दोस्तों, ठीक आठ बजे इसी टेस्ट को देने के बाद ठीक आठ बजे साइंस बूस्टर टेस्ट हमने कल लॉन्च किया है, उसका पहला पार्ट हमने अपलोड किया था, आप लोगों को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स था। तो ठीक आठ बजे नोटिफिकेशन मिले ना वाले, आपको रेडी रहना है साइंस बूस्टर टेस्ट के लिए। कौन कौन रेडी रहेगा ठीक आठ बजे? अभी से ठीक आधे घंटे एक घंटे बाद कौन रेडी रहेगा बताइए फटाफट से कमेंट बॉक्स में। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन डी भारत का मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, भारत के राष्ट्रपति कौन सा पद दिलाता है? भारत का मुख्य न्यायाधिपति। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को शामिल करने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? बताइए फटाफट से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव के आंसर फटाफट से बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? कल्याणकारी राज्य की स्थापना, ऑप्शन है कल्याणकारी राज्य की स्थापना। कितने दिनों तक यदि लोकसभा का कोई सदस्य बिना सदन को अनुमति के सदन की बैठकों से अनुपस्थित रहता है तो आयोग ठहराया जाएगा? कितने दिनों तक यदि लोकसभा कोई सदस्य बिना सदन को अनुमति के सदन की बैठकों को अनुपस्थित रहता है तो आयोग ठहराया जाएगा। यानी कि अगर कोई सदस्य जो उसमें अनुमति के बिना अनुपस्थित रहता है तो आयोग ठहरा दिया जाए कितने दिनों बाद? बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिक्सटी दिन, सिक्सटी डेज। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ विधानसभा नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से कहाँ पर विधानसभा नहीं है, बताइए फटाफट से। चलिए बहुत अच्छा प्रयास, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Pondicherry. Question number twenty eight, Lok Sabha के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? लोकसभा के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? बताइए जल्दी से। बहुत अच्छा प्रयास, चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव, ठीक है, पच्चीस वर्ष लोकसभा के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु। अगला क्वेश्चन है, संसद के दो अधिवेशनों का समयांतर से अधिक नहीं होना चाहिए। संसद के दो अधिवेशनों का समयांतर कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? बताइए फटाफट से। चलिए बहुत अच्छा प्रयास, बहुत बढ़िया दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी छः माह। केरल का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? केरल का हाईकोर्ट, केरल हाईकोर्ट कहाँ स्थित है? बताइए फटाफट से। चलिए केरल हाई कोर्ट स्थित है कोचीन में, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, हेमावती किसकी सहायक नदी है? हेमावती किसकी सहायक नदी है? बताइए जल्दी से बताएंगे। बहुत बढ़िया दोस्तों, हेमावती किसकी सहायक नदी है? चलिए बहुत अच्छा प्रयास, कावेरी की सहायक नदी है हेमावती। सौर मंडल में चंद्रमा है, सौर मंडल में चंद्रमा है वो क्या है? नक्षत्र है, उपग्रह है, तारा है, ग्रह है, क्या है? फटाफट से बताइए। चलिए बहुत बढ़िया प्रयास, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उपग्रह।
मानसून का कारण है, मानसून का कारण क्या है? बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा हवाओं का मौसमी उत्क्रमण, ठीक है, हवाओं का मौसमी उत्क्रमण। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? फटाफट से बताएँगे। चलिए दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन है लाल सागर और भूमध्य सागर को। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? लाल सागर और भूमध्य सागर को। समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग कितने भाग घेरे हुए हैं? समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग कितने प्रतिशत भाग घेरे हुए हैं? बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया, समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग कितने प्रतिशत भाग घेरे हुए? चलिए बहुत अच्छा प्रयास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सेवेंटी वन परसेंट, ठीक है। देश का सर्वाधिक प्राचीन बंदरगाह कौन सा है? देश का सर्वाधिक प्राचीन बंदरगाह कौन सा है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से कितना कम है? पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास उसके विषुवतीय व्यास से कितना कम है? जल्दी जल्दी बताएँगे। एक बार सारे स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर देंगे, जितने स्टूडेंट देख रहे हैं एक बार लाइक कर दें और चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें जो नए स्टूडेंट जुड़े हैं, क्योंकि यहाँ पर डेली शाम को सात बजे जीके बूस्टर टेस्ट आयोजित किया जाता है। चलिए राइट आंसर किसका हो जाएगा? Option C forty three kilometre. सबसे लवणीय सागर कौन सा है? सबसे लवणीय सागर कौन सा है? बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया दोस्तों, इसको पिछले टेस्ट में मैं करवा चुका हूँ। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, मृत सागर सबसे लवणीय सागर है। तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर देंगे, पाँच सेकंड का टाइम है। भारत का अक्षांशीय विस्तार क्या है? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? चलिए बहुत अच्छा दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Question number forty one, Rajasthan नहर किस नदी से जल ग्रहण करती है? राजस्थान नहर किस नदी से जल ग्रहण करती है? फटाफट से बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा सतलज नदी से। मैटूर बाँध किस नदी पर स्थित है? मैटूर बाँध किस नदी पर अवस्थित है? बताइए फटाफट से, जल्दी जल्दी बताएँगे। चलिए बहुत अच्छा प्रयास दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन ए कावेरी नदी पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, डोगरी भाषा किस राज्य के लोगों द्वारा बोली जाती है? डोगरी भाषा किस राज्य के लोगों द्वारा बोली जाती है? बताइए फटाफट से। चलिए बहुत अच्छा प्रयास, बहुत बढ़िया दोस्तों, फटाफट से आंसर बताएँगे। चलिए जम्मू कश्मीर में ये बोली जाती है, ठीक, डोगरी। सातवीं पंचवर्षीय योजना का केंद्रीय बल निम्न में से किस पर था? सातवीं पंचवर्षीय योजना का केंद्रीय बल किस पर था? बताइए फटाफट से।
चलिए, बहुत अच्छा प्रयास, ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, सातवीं पंचवर्षीय योजना प्रारंभ किया गया महत्वपूर्ण रोजगार कार्यक्रम कौन सा था? बताइए फटाफट से। चलिए, बहुत अच्छा प्रयास, राइट आंसर क्या हो जाएगा? जवाहर रोजगार योजना, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। भारत की कुल सिंचित भूमि का कितने प्रतिशत भाग नहरों द्वारा सिंचित है? भारत की कुल सिंचित भूमि का कितने प्रतिशत भाग नहरों द्वारा सिंचित है? बताइए जल्दी से। चलिए दोस्तों, बहुत अच्छा प्रयास, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। वर्तमान में भारत की बीज उत्पाद चक्र कितनी अवस्थाओं में विभाजित है? वर्तमान में भारत की बीज उत्पाद चक्र कितनी अवस्थाओं में विभाजित है? चलिए, बहुत अच्छा दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन। निगम कर यानी कॉर्पोरेशन टैक्स लगाया जाता है, जो कॉर्पोरेशन टैक्स है किसके द्वारा लगाया जाता है, किस पर लगाया जाता है, बताइए फटाफट से। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, सीमा शुल्क क्या है? सीमा शुल्क क्या है? चलिए, बहुत अच्छा प्रयास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अप्रत्यक्ष कर। लास्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने भूमि चकबंदी का काम अब तक पूरा नहीं किया है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का आंसर बताएंगे फटाफट से। चलिए, बहुत अच्छा प्रयास का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी बिहार। ठीक है, तो ये थे हमारे GK Booster Test के 50 क्वेश्चन, सभी लोगों ने सॉल्व किया, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताएंगे। और दोस्तों अगर आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब करा। देखिए दोस्तों, हमारा जो न्यू चैनल है 5 मिनट जीके को अभी जाके तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर उसमें 10,000 सब्सक्राइबर आज हो जाएंगे तो मैं कल से उसमें स्पेशल वीडियो स्टार्ट कर दूंगा, जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो फटाफट से जाके सभी लोग उस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ वहाँ पर अपलोड होने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं कल दोस्तों शाम को 7 बजे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, पढ़ाई करते रहें। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।